नमस्कार, आप सबों को हमारे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए अब आज के विषय वस्तु पर चर्चा किया जाए। आज जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि आज का जो विषय वस्तु होगा वो होम्योपैथिक पर होगा। पिछला वीडियो जो था से बैच फ्लावर पर चर्चा किया गया था। तो आज हम लोग होम्योपैथी के mind method पर चर्चा करेंगे। इसको R O H method, Sehgal method, mind technique, ये सब कई नामों से जाना जाता है। तो उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे। इसी संदर्भ में एक रूब्रिक है delusion wealth of, delusions wealth of, इसी रूब्रिक पर आज हम लोग चर्चा करेंगे, Delusions wealth of पर, कि पेशेंट जब आएगा तो किस तरह के भाषा का उपयोग करेगा, किस तरह के शब्दों का उपयोग करेगा, तो हम लोग इस चीज़ को, इस रूब्रिक को ले सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लोगों को इसके अंतर्गत जितने वर्ड हैं प्रयुक्त किए हैं इनको समझना होगा। अरे इसमें दो तो मेन वर्डे है, एक तो डेलूजन्स और एक तो वेल्थ, ये दो है, ये दो को हम लोग को इसको अच्छे से समझ लेना होगा। तो चलिए चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले आप लोगों से थोड़ा सा निवेदन है कि चैनलवा को थोड़ी सब्सक्राइब करिए, जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं, लाइक करिए, कमेंट करिए, तब ना तनी और उत्साह बढ़ेगा और आप लोगों के सामने अच्छे से आऊँगा। तो आप लोगों को थोड़ा सब्सक्राइब करिए, लाइक कमेंट करिए। इसमें तो आप लोगों को कुछ खर्चा होता नहीं, इसमें कंजूसी मत करिए, खुले दिल से सपोर्ट करिए। तो चलिए अब बकवास नहीं, अब एकदम मैटर पर आते हैं। आप देखिए Delusions wealth of में सबसे पहले Delusions को समझते हैं कि डेलूजन क्या है। Delusions जो है से एक गलत धारणा, विश्वास, विचार है जो व्यक्ति को लगेगा कि ठीक ही है, लेकिन दूसरे के नज़रों में लगेगा कि ये उचित नहीं है, ये उचित नहीं है। डेलूजन जो है से रेपर्टरी के अंदर तीन फॉर्म में उपलब्ध है डेलूजन शीर्षक के अंतर्गत। एक, एक ठो है इमेजिनेशन। इमेजिनेशन जो क्या होगा, ये थॉट प्रोसेस से संबंधित होगा, विचार, जैसे कल्पना, मान्यता, ये सब जो होगा थॉट प्रोसेस संबंधित होगा, इमेजिनेशन होगा से। और ये जो है हैलुसिनेशन, ये होगा से सेंसेशन से संबंधित होगा। जैसे इसमें है ना Delusion, floating in the air, sensation, ये सब हुआ। और जो इल्यूजन जो होगा से हियरिंग और विजन से संबंधित होगा, देखने सुनने से संबंधित होगा। भ्रम, भ्रम है, इल्यूजन का मतलब हुआ भ्रम। जैसे राज जो बोलता है रेगिस्तान में मृग लोग को कैसे गर्मी के दिनों में पानी का भ्रम हो जाता है, उसी तरह से तो ये भ्रम है। तो भ्रम जो है से एक ही लोगों को लिए एक ही परिस्थिति जो है से दूसरों के लिए अलग अलग दृष्टिकोण हो जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि गर्मी का दिन है, एक बर्फ़ बेचने वाला है, तो उसको लगेगा कि जैसे कि खूब गर्मी पड़ रहा है, तो उसको लगेगा कि आह आज के तो मौसम खूब बढ़िया है, आज हमारा बिक्री खूब बढ़िया होगा। अरे वो किसी को बाहर यदि जाना है, वो गर्मी इतना गर्मी है बाहर कैसे आए, बहुत दिन खराब है। तो देखिए परिस्थिति एक ही है, लेकिन एगो को लग रहा है अच्छा और एगो को लग रहा है खराब। एक आदमी को अच्छा लग रहा है, एक को खराब लग रहा है, चीज़ तो एक ही है। तो यही हो गया डेलूजन। अब उसी तरह से खाने पीने के चीज़ भी किसी को कुछ अच्छा लगता है, किसी को कुछ अच्छा अच्छा लगता है, वो बोलता है वो चीज़ खराब है, और वो बोलेगा कि वो चीज़ बढ़िया है। तो ये ये, ये क्या है? ये तो डेलूजन है। किसी चीज़ के प्रति धारणा, विचार, ये सब तो डेलूजन है। तो डेलूजन ये हो गया। और अब हम समझते हैं वेल्थ। वेल्थ क्या है? वेल्थ के मतलब है संक्षेप में कि शॉर्ट ऑफ नथिंग, किसी माने किसी चीज की कमी नहीं। वेल्थ के मतलब है धन, धनी होना, संपत्ति, खुशहाल, ये सब चीज मतलब है वेल्थ के मतलब। बुद्धिमान, बुद्धि का धनी है, है? तो धनी होना उसको कहने का मतलब है, इस रूब्रिक का जो मतलब हो गया कि उसको ऐसा फीलिंग होगा कि हमारे पास माने हर एक चीज़ प्राप्त करने का साधन मेरे पास मौजूद है, हमारे पास कमी नहीं है कोई चीज़ का। अब जब एक पेशेंट आता है, अब ये हो गया, एक पेशेंट के किस तरह के आएगा तो बोलेगा भर्सन, इस पर तो नहीं देखते हैं। पेशेंट आया भर्सन चैम्बर में, तो बोलता है डॉक्टर साहब देखिए ना, हमको तो एक सप्ताह से ना ठेहुनवा में, घुटनवा में दर्द कर रहा है, घुटना में दर्द कर रहा है।
चल नहीं पा रहे हैं बढ़िया से, चलने उलने में दिक्कत हो जा रहा है, चलने नहीं पा रहे हैं। हमको ना और कोई चीज़ की कमी नहीं है, बस एगो यही कमी है, ये है पूरा शरीर में हमको खाली इसी चीज यही एक कमी है कि हम जो है से कि चल नहीं पा रहे हैं सही ढंग से, इस दर्द के चलते उठ बैठ नहीं पा रहे हैं। ना हमको पेशाब में कोई प्रॉब्लम है, ना पैखाना में प्रॉब्लम है, ना जो है से कि बीपी है, ना शुगर है, कुछ भी बीमारी नहीं है। हमारा खाली एक ठो ये ठेहुन, ये जो घुटनवा है, घुटने में दर्द है और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। यही हुआ डेल्यूजन wealth of. उसको लग रहा है कि हमको और कुछ कमी नहीं है, हमको जो है से कि खाली एक ही कमी है। एक क्या हो गया, एक ही कमी है माने डेल्यूजन पुअर ही इज. अब यहाँ इस पूरे कथन में दो ठो रूब्रिक मिल गया हमको, डेल्यूजन wealth of, हमने हमारे शरीर में कुछ भी कमी नहीं है, सब कुछ ठीक ठाक है, यही एक कमी है, डेल्यूजन पुअर ही इज. दो रूब्रिक मिल गया। अब दो रूब्रिक मिल गया तो जो है से कि हमको दवाई भी मिल गया। अब डेल्यूजन wealth of में बारह दवाई करीब करीब है, और जब प्लस डेल्यूजन पुअर मिल गया तो इसमें मैक्सिमम तीन दवाई आएगा। अभी के रेपर्टरी में देखिएगा तो तीन दवाई आएगा, माने कंप्लीट रेपर्टरी में सल्फर को भी डाल दिया गया है पुअर में, तो उसको यदि धरते हैं तो हमको तीन दवाई आता है। कौन कौन? बेलेडोना, सल्फर और नक्स भूमिका। और नहीं तो पहले वाला रेपर्टरी देखिएगा तो एक ही दवाई आएगा, बेलेडोना ही सिर्फ आएगा। तो ये ये हो गया, हम एक हजारों हजार दवाई से कहाँ पर पहुँच गए, तीन दवाई पर पहुँच गए। अब इसी में यदि पेशेंट एक ठो आगे बोल देता कि हमको ऐसा दवाई दीजिए ना कि जल्दी से जल्दी हमारी बीमारियाँ ठीक हो जाए, दर्दियाँ ठीक हो जाए, बस हमको आ गए सीधे एक ठो belladonna, carry desire to be fast इसमें ऐड हो गया तो आ गए बेलेडोना पर। तो देखिए यही हो गया ये mind method. तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए विषय वस्तु के साथ। और हाँ, हमारा और OCD पर वीडियो है, इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स पर वीडियो है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन पर है, थोड़ा सा वो भी देखना चाहेंगे जो लोग से देख ले सकते हैं। अच्छा, और है बैच फ्लावर का, बच्चों को पढ़ाई में मन नहीं लगना, चेस्टनट बड है, self confidence का अभाव जिनका है वो वो लोग यदि चाहें तो बैच फ्लावर इस सब पर मेरा वीडियो है, देखना चाहें तो देख सकते हैं, लिंक दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में, देखना ना भूलें। तो बस आज इतने ही, नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।